नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi और मैं आपको स्वागत करता हूं अपने इस वीडियो में। Class 8 history NCERT किताब चल रही है, चैप्टर नंबर 9 है। बात करेंगे the making of the national movement 1870s to 1947। देखिए यहाँ पे बहुत ब्रीफ में बात होगी। अभी 1870s से लेके 1947 में हमारे देश का नेशनल मूवमेंट किस तरीके से आगे बढ़ा, अगर इसकी बात आप एक चैप्टर में कर रहे हो, यानी लगभग 19 पन्नों में कर रहे हो, तो ऑब्वियस सी बात है बहुत ज़्यादा डिटेल में यहाँ पे बात नहीं होगी। एक बेसिक आइडिया आपको दिया जाएगा, आगे की क्लासेस में और स्पेक्ट्रम में मैं आपको डिटेल्ड आइडिया दूंगा। ये देखिए, ये जो बहुत ही आइकॉनिक इमेज है दोस्तों, क्विट इंडिया मूवमेंट के दौरान ये इमेज ली गई थी। आप देख सकते हैं कि किस हिसाब से लोग यहाँ पे खड़े हुए हैं, पुलिस टीयर गैस फेंक रही है। क्विट इंडिया मूवमेंट के दौरान पे एक आइकॉनिक ली गई फोटो है। आगे बढ़ने से पहले वही हमेशा की बातें, वीडियो पे लाइक का बटन, वीडियोस की नोटिफिकेशन चाहिए तो Telegram चैनल Join करिए, नीचे लिंक दिया हुआ है। मेरे साथ जुड़ने के लिए आप इंस्टाग्राम पे फॉलो करके मुझे मैसेज कर सकते हैं और मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए आप चैनल के मेंबर भी बन सकते हैं। पहले के चैप्टर्स में हमने क्या क्या देखा, कैसे ब्रिटिशर्स ने इंडिया की टेरिटरीज पे कब्जा किया, किंगडम्स को टेक ओवर किया, कैसे नए लॉज लाए गए, एडमिनिस्ट्रेटिव इंस्टीट्यूशंस को लाया गया इंडियंस को दबाने के लिए, lives of peasants and tribal के बारे में भी एक प्रॉपर एनालिसिस की है मैंने। नाइनटीन सेंचुरी में क्या क्या एजुकेशनल चेंजेस आए, वुमेन की कंडीशंस के ऊपर में अच्छी खासी डिबेट को देखा गया है, कास्ट सिस्टम को किस तरीके से चैलेंज किया गया, उसके लिए सोशल और रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट्स ने क्या रोल प्ले किया, 1857 का रिवॉल्ट कैसे हुआ और उसके बाद क्या क्या हुआ, कैसे इंडिया की जो क्राफ्ट इंडस्ट्रीज थी वो डिक्लाइन हो रही थी और इंडिया की जो दूसरी इंडस्ट्रीज थी वो ग्रो कर रही थी। हालांकि ये जो इंडस्ट्रीज थी वो हमारे ट्रेडिशनल हैंडीक्राफ्ट्स और एग्रीकल्चर के इकोनॉमिक लाइवलीहुड को तोड़ रही थी। तो कुल मिला के एक एनालिसिस आप देख सकते हैं कि भैया किस हिसाब से हम देख रहे हैं कि जो इंडियंस थे, इंडियंस के अगेंस्ट अंग्रेज डिस्क्रिमिनेशन कर रहे थे गवर्नेंस में, हर चीज़ में। और सबसे बड़ा डिस्क्रिमिनेशन था इकोनॉमिक फील्ड में। इकोनॉमी के फील्ड में तो इन अंग्रेज़ों ने इंडियंस को लूट लिया। अब यहाँ पे हम लोग शुरुआत करते हैं किसकी, the emergence of Nationalism की। भाई Nationalism की जो भावना है वो इंडिया में कैसे उभरी। अभी इस भावना को उभारने के लिए एक क्वेश्चन लोगों का दिमाग में आना बहुत ज़रूरी है कि भैया ये जो इंडिया है, ये जो कंट्री है इंडिया, ये एक्चुअली में है क्या। अच्छा, पहली बात तो दोस्तों ये है कि इंडिया कभी एक कंट्री थी नहीं। वो एक कंट्री इसलिए बन गई क्योंकि अंग्रेज़ों ने पूरा का पूरा इंडिया कब्जा लिया, चूंकि ये पूरा का पूरा सब कॉन्टिनेंट था, एक ज्योग्राफिकल एंटिटी थी। तो साउदर्न एंड से लेके हिमालयाज तक जो कुछ भी बीच में आ रहा है, जहां पे आपका present day India, Pakistan, Bangladesh सब है, उस पूरे के पूरे इलाके पे अंग्रेजों का कब्जा हो गया। तो ऑब्वियस सी बात है कि पूरा का पूरा इलाका यूनाइट हो गया। हालांकि बाद में वो टूट गया धर्म के नाम पे, लेकिन फिर भी जब ये इलाका अंग्रेजों के एडमिनिस्ट्रेटिव रूल के अंदर में आया, तो जब अंग्रेजों ने लोगों को परेशान करना शुरू किया, तो देश के लोगों ने सोचा कि भैया ये इंडिया जो कंट्री है, ये कंसेप्ट क्या है, क्या मतलब है कि इंडिया एक देश है। और जब बात आने लगी कि हम सब, अब बात यह है कि अंग्रेज राज कर रहे थे, अंग्रेज बाहर वाले थे, उनके रंग से लगता था कि वो बाहर के, तो ये जो इंडियंस थे वो सोचते थे कि भाई हम तो यहाँ के हैं, ठीक है ना, देख के पता चल जाता हम इंडिया के हैं, ये बाहर से आए हैं गोरे, ठीक है, हम पे राज कर रहे हैं, इनको बाहर भगाना जरूरी है। तो धीरे धीरे एक भावना आई कि जो इंडिया देश है ये इंडिया के लोगों का देश है, तो यहाँ पे जितने भी लोग रहते हैं उनकी कोई भी क्लास हो, कोई भी कलर हो, कोई भी कास्ट हो, कोई भी क्रीड हो, कोई भी लैंग्वेज हो, कोई भी जेंडर हो, कोई भी रिलीजन हो, वो इंडिया के हैं, ये अंग्रेज बाहर के हैं, इनको बाहर निकालना जरूरी है। और साथ साथ इकोनॉमिक नॉलेज के साथ लोगों के दिमाग में एक चीज आई कि जो बाहर से गोरे आके हमारे देश में राज कर रहे हैं, ये हमारे रिसोर्सेज को लूट रहे हैं, हमारे सिस्टम्स को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, ये सब हमारे लिए हैं, ये ब्रिटिशर्स कहाँ से आ गए हैं, ये आउटसाइडर्स हैं। तो एक अवेयरनेस आई लोगों के बीच में कि ये ब्रिटिशर्स इंडिया के रिसोर्सेज पे कब्जा कर रहे हैं, इंडिया के लोगों को अपना गुलाम बना रहे हैं, ये देश इन लोगों का गुलाम नहीं है, बट इन्होंने हमें गुलाम बना रखा है। अब बात ये है कि ये जो भावना है, ये जो कॉन्शियसनेस है, इंस्पिरेशन है, ये कैसे आनी शुरू हुई। पॉलिटिकल एसोसिएशंस बनने शुरू होंगे 1850 के बाद, और इन पॉलिटिकल एसोसिएशंस के साथ पहले इनडायरेक्टली और बाद में ये डायरेक्टली भावना बहुत तेजी से आगे बढ़ेगी। आप देखोगे 1870s में और 1880s में ऐसे बहुत से नेशनलिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस बने। हालांकि इन नेशनलिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस को इंग्लिश एजुकेटेड प्रोफेशनल से बनाया, जो कि ऑब्वियस ही बात है, एजुकेटेड लोग ही इस तरीके के जो ऑर्गेनाइजेशन है उनको लीड कर सकते हैं। क्योंकि एजुकेटेड जो लोग हैं ना, वो फॉरवर्ड लुकिंग तरीके से सोचते हैं, वो एक्चुअली में समझ पा रहे हैं कि कैसे अंग्रेज उनको देश को बुरी तरीके से दबाए पड़े और कैसे उनको इन अंग्रेजों के चुंगल से छीटना है, अलग होना है। तो आप देखें ये कि पूना सार्वजनिक सभा, the Indian association, the Madras Mahajan Sabha, the Bombay presidency association और फिर इंडियन नेशनल कांग्रेस, ये सारे ऑर्गेनाइजेशंस बने। पूना सार्वजनिक सभा का नाम समझ के आप बोल सकते हो कि भैया ये तो सब लोगों के लिए है, सार्वजनिक है ये। और इन एसोसिएशंस की बात थी कि आप देखोगे पूरे देश भर में एसोसिएशंस खुले और कोई भी एसोसिएशन ये नहीं बोलता था कि भाई ये सिर्फ इस जगह का है, वो पूरे देश की बात करते थे। कहीं ना कहीं उनके अंदर ये फीलिंग थी कि हमको देश की पूरी जनता को ये समझाना है कि कैसे ये अंग्रेज हमें लूट रहे हैं और कैसे हमको इन अंग्रेजों के चंगुल से बचना है। जैसे पूर्व सार्वजनिक में जो सार्वजनिक शब्द है उसमें सर्व में आता है सारे, और जनिक मतलब लोक। ओके, तो मतलब किसी एक रीजन में एक्टिव रहने की बजाय ये ऑर्गेनाइजेशंस कोशिश करते थे कि देश भर के लोगों को अपने साथ समेट लें, किसी एक रीजन में, किसी एक कम्युनिटी में, किसी एक क्लास में ये लोग लिमिटेड ना रहें। ओके, फिर यहाँ पे सोवरेनिटी का कंसेप्ट आने लगा। अब इस सोवरेन शब्द का मतलब क्या होता है? The capacity to act independently without outside interference. तो मान लीजिए आपके पास संडे है, तो संडे को आपके पास फ्रीडम है कि मैं ये कर सकता हूँ, वो कर सकता हूँ, सब कुछ मैं कर सकता हूँ, तो आप सोवरेन है। लेकिन आपकी बॉस का फोन आ गया और बोला कि ऑफिस आओ, ऑफिस आके ये काम करो, ठीक है, तो क्या आप सोवरेन हुए? नहीं हुए। मतलब आपके जो डिसीजन लेने की कैपेसिटी है वो लिमिटेड हो गई। मैंने बस एक एग्जाम्पल लिया है। उसी तरीके से उस समय के जो लोग थे उनको सोवरेनिटी का कंसेप्ट समझ में आने लगा। उनको समझ में आने लगा कि भाई हमारी जो डिसीजन लेने की कैपेसिटी है तो बहुत लिमिटेड है, हमारी तो सारी कैपेसिटी को इन अंग्रेजों ने ब्लॉक कर रखा है। और अपने आप को सोवरेन बनाने के लिए एक मॉडर्न कॉन्शियसनेस बहुत ही माइल्ड फॉर्म में, बहुत ही मॉडरेट फॉर्म में लोगों के अंदर आने लगी। धीरे धीरे ये जो कॉन्शियसनेस है वो नेशनलिज्म में अपने आप को कन्वर्ट करेगी। ओके, यहाँ पे लोगों के दिमाग में धीरे धीरे ये आना शुरू करेगा कि भाई देखो इंडियन लोगों के अंदर ये काबिलियत है कि वो अपने अफेयर्स खुद निपटा सकते हैं, हमें किसी के राज की जरूरत नहीं है। और यहाँ पे ब्रिटिशर्स ने भी एक रोल प्ले किया इंडियंस के अंदर नेशनलिज्म लाने में। आप देखोगे ब्रिटिशर्स ने 1870s में, 1880s में बहुत सी ऐसी चीजें की जिससे इंडियंस नाराज हुए, जैसे कि आर्म्स एक्ट पास हुआ 1878 में, जिसमें बोला गया कि जो इंडियंस हैं वो आर्म्स पजेस नहीं कर सकते, बंदूकें नहीं रख सकते। फिर वर्नैकुलर प्रेस एक्ट साइन हुआ। वर्नैकुलर प्रेस एक्ट क्या बोलता था कि वर्नैकुलर लैंग्वेजेस में जो भी पब्लिकेशंस छपती हैं, अगर वो पब्लिकेशंस गवर्नमेंट के अगेंस्ट छाप रही हैं तो गवर्नमेंट को इस एक्ट के थ्रू ये ताकत मिलती है कि उस न्यूज़पेपर के सारे एसेट को कब्जा सकते हैं, यानी कि उसकी प्रिंटिंग प्रेस, उसके ऑफिस प्रोमाइसेस सबको बंद कर सकते हैं, हर चीज़ पे कब्जा कर सकते हैं, अगर वो न्यूज़पेपर गवर्नमेंट के खिलाफ कुछ भी ऑब्जेक्शनेबल छापेगा। अब ये तो गड़बड़ है यार, आपने उनकी बोलने की ताकत को ही निरस्त कर दिया, छीन लिया। फिर आप देखते हैं कि 1883 में आया इल्बर्ट बिल। इल्बर्ट बिल ने क्या बोला? देखिए इल्बर्ट बिल वैसे तो प्रो इंडियन था। इस बिल में यह कहा गया कि भाई जो ज्यूरी होती है ना, जो ट्रायल होता है ना जजेस का, अभी देखिए अगर कोर्ट में ट्रायल हो रहा है तो जज की सीट पे कोई एक पर्सन बैठा होगा और नीचे सब्जेक्ट्स आएंगे जिनके अगेंस्ट चार्जेस लगाए गए। इस इल्बर्ट बिल के थ्रू बोला गया कि देखिए जो यूरोपियन सब्जेक्ट्स हैं और जो ब्रिटिश सब्जेक्ट्स हैं, ब्रिटिश प्लस यूरोपियन सब्जेक्ट्स, इनको इंडियन जजेस भी ट्राई कर सकते हैं।
पहले क्या था कि ब्रिटिश और यूरोपियन सब्जेक्ट्स को केवल यूरोपियन जज या ब्रिटिश जज ही ट्राई कर सकते हैं, इंडियन जजेस ट्राई नहीं कर सकते हैं। बट इल्बर्ट बिल के थ्रू ये कोशिश की गई कि इंडियन जजेस को भी ये ताकत दी जाए। अभी जैसे ही इस बिल को इंट्रोड्यूस किया गया ना, जो ब्रिटिशर्स थे, जो यूरोपियंस थे इंडिया में, वो हाहाकार मचा दिया उन्होंने और इल्बर्ट बिल को वापस खींच लिया गया। जब ये चीज हुई ना, इंडियंस की आंखें खुल गई। इंडियंस को ये समझ में आ गया कि ये जो ब्रिटेन के लोग हैं ये पूरी तरीके से इंडियंस की तरफ रैशल एटीट्यूड रखते हैं और हमको किसी भी तरीके की ताकत देना नहीं चाहते हैं। यहां पे आप देखोगे ऐसे बहुत से लोग आगे उठ के आएंगे जो ये बोलेंगे कि भैया हमें अपना एक ऑर्गेनाइजेशन बनाने की जरूरत है जिसके थ्रू हम अपनी रिक्वायरमेंट्स को गवर्नमेंट को बताएंगे। ठीक है, तो need for an all India organisation of educated Indians have been felt in 1880। लेकिन इल्बर्ट बिल की कंट्रोवर्सी के बाद इस ऑर्गेनाइजेशन को बनाने की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ गई और इंडियन नेशनल कांग्रेस को बनाया गया 1885 दिसंबर में, जहां पे पहली बार 72 डेलीगेट्स मिले बॉम्बे में। जो लीडरशिप थी इनिशियल इंडियन नेशनल कांग्रेस की, उसमें दादा भाई नेहरू जी, फिरोज शाह मेहता, बदरुद्दीन तैयबजी, वोमेश चंद्र बनर्जी, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, रोमेश चंद्र दत्त, एस सुब्रमण्य अय्यर, ऐसे बहुत से लोग थे जो कि बॉम्बे, कलकत्ता के इन्फ्लुएंशियल क्लासेस को बिलोंग करते थे। इन्फ्लुएंशियल मतलब पढ़ी लिखी क्लासेस को बिलोंग करते थे। उस समय तो भाई पे पढ़ाई लिखा होना इन्फ्लुएंशियल होता था। अभी यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन निकल के आएंगे, दादा भाई नेहरू जी, जो कि बिजनेसमैन भी थे और एक पब्लिसिस्ट भी थे। देखिए पारसी थे और पारसी जबरदस्त बिजनेसमैन होते हैं। अगर आप आज की डेट में साउथ बॉम्बे में चले जाओ, साउथ बॉम्बे इंडिया का सबसे महंगा इलाका है, वहां पे आपको जो सारे बिजनेसेस हैं, सारी दुकानें, सारी बिल्डिंग से पारसी डोमिनेटेड मिल जाएंगी, जो कि इस इलाके में वो आज़ादी के पहले से ही रह रहे हैं। बहरहाल दादा भाई नेहरू जी की बात की जाए तो ये एक समय पे ब्रिटिश पार्लियामेंट के मेंबर भी रहे हैं। इन्होंने इकोनॉमिक ड्रेन की थ्योरी को बताया कि कैसे इंडिया से दौलत को बाहर खींच के ले गए अंग्रेज। आप यहाँ पे देख सकते हैं दादा भाई नेहरू जी की पोर्ट्रेट नजर आ रही है। दादा भाई नेहरू जी ने एक किताब लिखी है जिसका नाम है poverty and un British rule in India, जहां पे उन्होंने economic impact of British rule को इंडिया के सामने लाने की कोशिश की और बताया है कि कैसे अंग्रेजों के राज के दौरान हमारे देश से पैसा निकाल के बाहर भेजा गया। ये पब्लिसिस्ट थे। पब्लिसिस्ट का मतलब क्या होता है? Someone who publishes an idea by circulating information, writing reports, speaking at meetings. यानी कोई एक आइडिया, उस आइडिया को दूसरों को बताना, उसके बारे में दूसरों को समझाना मीटिंग्स में लिख के या फिर इंफॉर्मेशन को सर्कुलेट करके। तो दादा भाई नेहरू जी का पाइवटल रोल था इंडियन नेशनल कांग्रेस को बनाने में। हालांकि इंडियन नेशनल कांग्रेस को बनाने में बहुत सारे लोगों का रोल था। एक ब्रिटिश ऑफिशियल का रोल था इंडियन नेशनल कांग्रेस को बनाने में और वो था ए ओ ह्यूम।
एलन ऑक्टेवियन ह्यूम, ठीक है ना, एलन ऑक्टेवियन ह्यूम ने भी मदद की इंडियंस की इस इंडियन नेशनल कांग्रेस को बनाने में। अभी बात की जाए who did the Congress seek to speak for, देखिए इंडियन मिरर में जनवरी 1886 में क्या लिखा गया, the first national Congress at Bombay is the nucleus of a future parliament for our country and will lead to the good of inconceivable magnitude for our countrymen. और ये बात बिल्कुल सही लिखी थी इंडियन मिरर ने जनवरी 1886 में। लिखा गया कि भैया ये जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है ना, जो बॉम्बे में बनी है, ये एक तरीके की फ्यूचर पार्लियामेंट, और ये बात बिल्कुल सही है, यही फ्यूचर पार्लियामेंट बनेगी आगे जाके और हमारे देश का काफ़ी भला करेगी। इंडियन नेशनल कांग्रेस ने हमारे देश को आज़ादी दिलाई है और जो शुरुआती लीडरशिप थी इंडियन नेशनल कांग्रेस की वो बहुत अच्छी थी। अभी के लिए उसको कंपेयर मत करिएगा, Indian National Congress was responsible for our independence. हालांकि आज की डेट में जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है और जिस कांग्रेस ने हमको आज़ादी दिलाई थी उसमें ज़मीन आसमान का फर्क है। फिर बात की जाए बदरुद्दीन तैयब जी की, इन्होंने कांग्रेस को एज अ प्रेसिडेंट 1887 में एड्रेस करते हुए बोला, तो Congress is composed of representatives not from any one class और community but all of the different communities of India. इन्होंने ये बताया कि देखिए ये जो कांग्रेस, ये जो आपकी ये इंडियन नेशनल कांग्रेस बनी है, इसमें सारे कम्युनिटीज के रिप्रेजेंटेटिव हैं, सारे क्लासेस के रिप्रेजेंटेटिव हैं, मतलब ओवरऑल आप इस बॉडी को इंडिया का रिप्रेजेंटेटिव बोल सकते हो। फिर आगे बात करते हैं a nation in the making. देखिए शुरुआती जो कांग्रेस बनी है ना दोस्तों, उसके पहले 20 साल बहुत ज़्यादा मॉडरेट थे। आप कह सकते हो 1885 से लेके 1905। 1905 में क्या हुआ? Partition of Bengal. Partition of Bengal के बाद स्वदेशी मूवमेंट, बॉयकॉट मूवमेंट पढ़ाऊंगा मैं आगे, वैसे पढ़ा चुका हूं मैं हिस्ट्री की प्लेलिस्ट में, बट आगे स्पेक्ट्रम में भी पढ़ाऊंगा। ओके, तो आप यहां पे देखते हो कि भाई शुरुआत के 20 साल कांग्रेस बहुत ज़्यादा मॉडरेट रही है, तो प्रेयर, पेटिशन और प्रोटेस्ट के सिद्धांत में ये भरोसा करते थे, लेकिन अंग्रेजों से इन तीन चीज़ों से कुछ होने वाला है नहीं। इस समय पे इन्होंने अंग्रेजों से बोला कि इंडियंस को गवर्नमेंट में ज़्यादा रिप्रेजेंटेशन दीजिए, एडमिनिस्ट्रेशन में ज़्यादा रिप्रेजेंटेटिव्स दीजिए, लेजिस्लेटिव काउंसिल्स में इंडियंस की मेंबरशिप को बढ़ाइए, लेजिस्लेटिव काउंसिल्स में इंडियंस को ज़्यादा मेंबर्स दीजिए, मतलब इंडियन की मेंबरशिप बढ़ाइए, उनको ज़्यादा ताकत दीजिए। साथ साथ जिन जगहों पे लेजिस्लेटिव काउंसिल्स नहीं है वहाँ पे लेजिस्लेटिव काउंसिल्स बनाइए, इंडियंस को गवर्नमेंट में हाई पोजीशंस दीजिए, जो सिविल सर्विसेज एग्जाम आप लंदन में कन्वर्ट कराते हो उसको इंडिया में भी कंडक्ट करवाइए, क्योंकि हर कोई लंदन एग्जाम देने नहीं जा सकता। तो जो ये जंग सी छेड़ दी गई थी ना, ये जंग थी ब्रिटिश की डिस्क्रिमिनेटरी पॉलिसीज के अगेंस्ट, ये जंग थी रैशिज्म के अगेंस्ट, हर चीज के अगेंस्ट ये जंग थी। ये जो हर जॉब को, हर सर्विसेज को वाइट ऑफिशियल्स ने मोनोपोलाइज कर रखा था, इस मोनोपोलाइजेशन को लीगल तरीके से और मॉडरेट तरीके से तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पे इंडियन नेशनल कांग्रेस के मेंबर्स। रिपील का मतलब क्या होता है? किसी लॉ को हटा देना, to officially end the validity something और सच अ लॉ। अभी इसकी बात करेंगे।
ब्रिटिशर्स को उस समय पे क्या लगता था कि भैया ये जो इंपॉर्टेंट पोजीशंस होती है ना, इनको मैन नहीं कर पाएंगे इंडियंस, इन इंडियंस में इतनी काबिलियत नहीं है कि ये इंपॉर्टेंट पोजीशंस को मैन कर सकें। प्लस जो इंडियन स्कॉलर्स थे वो ये बोलते थे कि ये जो ब्रिटिशर्स हैं ये पैसा इंडिया में कमाते हैं बट मैक्सिमम पैसा अपने घर भेज देते हैं एज सैलरीज। फिर बहुत सारा और तरीके से वेल्थ का ड्रेन होता है फ्रॉम इंडिया टू इंग्लैंड। अब ये ड्रेन के तरीके भी आगे डिस्कस करेंगे, यहाँ पे उसका स्कोप नहीं है। फिर इन्होंने डिमांड की कि जो जुडिशरी को एग्जीक्यूटिव से अलग करिए, तो जो एग्जीक्यूटिव उस समय पे ताकतें थी जैसे कि डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, अभी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के पास ताकत थी जुडिशियल भी, तो जुडिशरी का तो काम होता है एग्जीक्यूटिव को चेक करना। अभी एग्जीक्यूटिव को आप जुडिशियल ताकत दे दोगे तो मतलब क्या है, तो यही एग्जीक्यूटिव गांव में नियम कानून को इंप्लीमेंट कर रहा होगा, और अगर गांव में किसी पर्सन को कुछ प्रॉब्लम हो गई तो वो किसके पास जाएगा, इसी एग्जीक्यूटिव के पास जाएगा अपनी जुडिशियल प्रॉब्लम लेके, तो उसका तो कोई मतलब नहीं है ना। जिसने फर्स्ट टर्म में आपको इंसाफ नहीं दिया वो दूसरे टर्म में आपके मांगने पे इंसाफ कैसे दे देगा। फिर बोला ये जो आर्म्स एक्ट लेके आए हैं आप, जिससे आप बोल रहे हैं कि इंडियंस अपने पास आर्म्स नहीं रख सकते, इसको रिपील करिए, इंडियंस को freedom of speech and expression दीजिए। फिर जो अर्ली कांग्रेस मेंबर्स थे उन्होंने बहुत सारे इकोनॉमिक इश्यूज को भी उठाया। उनको पता था कि ब्रिटेन की राज की वजह से पॉवर्टी आ रही है, फेमिन्स आ रहे हैं, अकाल आ रहे हैं, लैंड रेवेन्यू इतना ज़्यादा है, पीजेंट्स को चूस रखा है ज़मींदारों ने, बहुत सारा जो धान यहाँ पैदा होता है, ग्रेन्स यहाँ पैदा होते हैं, गेहूँ चावल यहाँ पैदा होते हैं, उनको यूरोप भेज दिया जाता है, तो यहाँ पे फूड शॉर्टेजेस हो जाती हैं। फिर कांग्रेस ने डिमांड की कि अंग्रेज ये जो रेवेन्यू मांगते हैं, टैक्स मांगते हैं, इस टैक्स में कटौती करें, अपने मिलिट्री एक्सपेंडिचर में कटौती करें और ज़्यादा पैसा इरिगेशन को दें, ज़्यादा पैसा एजुकेशन को दें। सॉल्ट टैक्स को हटाने की बात की। इंडियन लेबर्स जिनको मॉरिशियस और दूसरे प्लांटेशन में भेजा गया था उनके साथ अच्छी तरीके से व्यवहार किया जाए। फॉरेस्ट ड्वेलर्स जो फॉरेस्ट ट्राइब्स थी उनकी सफरिंग्स को ध्यान में रखा जाए। फॉरेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन को फॉरेस्ट के लोगों और ट्राइबल्स की लाइफ में ज़्यादा इंटरफेरेंस नहीं करना चाहिए। तो आप देख रहे हो कि यहाँ पे ग्राउंड लेवल के साथ ये लीडर्स जुड़ रहे हैं। तो भले ही ये पढ़े लिखे थे, लॉयर थे, एजुकेटेड कम्युनिटी के थे, कभी-कभी इन्फ्लुएंशियल क्लास को बिलोंग करते थे, अमीर थे, तब भी ये जमींदारों की तरफ से बात नहीं कर रहे हैं, ये देश के लोगों की तरफ से बात कर रहे हैं। अगर ये सिर्फ जमींदार या इंडस्ट्रियलिस्ट की तरफ से बात कर रहे होते तो इंडियन नेशनल कांग्रेस का बनना ही बेकार हो जाता। फिर इन Moderates ने कुछ और तरीके निकाले। इनको ये लगा कि भैया ये जो ब्रिटिश रूल का अनजस्ट नेचर है ना, इसके बारे में भाई पब्लिक अवेयरनेस फैलाने की जरूरत है। और कहां पब्लिक अवेयरनेस फैलाने की जरूरत है, तो इंग्लैंड में पब्लिक अवेयरनेस फैलाने की जरूरत है।
तो इंग्लैंड के लोगों को पता चलना चाहिए कि कैसे ये ब्रिटिशर्स इंडियंस को लूट रहे हैं, ठीक है। तो आप देखोगे जो दादा भाई नौरोजी थे वो इस काम में बहुत एक्सपर्ट थे, वो इंग्लैंड में रहते भी थे, तो वहाँ पे न्यूज़पेपर्स पब्लिश करते थे, आर्टिकल्स लिखते थे और बताते थे वहाँ की जनता को कि कैसे ब्रिटिशर्स इंडिया में आके लोगों को लूट रहे हैं, इकोनॉमिक रियून कर रहे हैं। ब्रिटिशर्स के रूल को क्रिटिसाइज करते थे अपने स्पीचेस के थ्रू। फिर अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को ये लोग इंडिया में अलग-अलग जगहों पर भेजते थे और लोगों को मोबिलाइज करते थे इंडिया में ब्रिटिशर्स की एक्सप्लॉयटेटरी रेवेन्यू पॉलिसीज के अगेंस्ट, ताकि लोग भी जाके ब्रिटिशर्स से बोलें कि हमें हमारे राइट्स दिए जाए। फिर इन लोगों ने ब्रिटिशर्स से बोला कि भाई ideals of freedom and justice को आप वैल्यू दीजिए, इंडियंस की डिमांड्स को आप मानिए। ओके, मतलब गवर्नमेंट को ये याद दिलाना कि भाई इंडियंस की तरफ आपकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इंडियंस को आप डिग्निटी दीजिए, इंडियंस को आप ऑनर दीजिए, इंडियंस को उनके राइटफुल राइट्स दीजिए, ये सब चीजें आपको इंडियंस को देनी पड़ेंगी जो कि ये इंडियंस की हैं। ये सब बातें बोली गई हैं। फिर जो लोग ठीक तरीके से इन्वॉल्व नहीं होते थे इन कामों में, उनके अगेंस्ट भी क्रिटिसिज्म होता था। जैसे कि एक मॉडरेट लीडर दिनशॉ वाचा 1887 में नौरोजी जी को लिख के क्या बोल रहे हैं कि ये जो फिरोज शाह मेहता हैं ये अपने पर्सनल काम में बिजी हैं, कुछ ज़्यादा ही अमीर हो गए हैं। मिस्टर तेलंग हैं, ये भी बिजी रहते हैं, अभी ये लोग अपने ही काम में बिजी हैं, पैसा कमाने में बिजी हैं, तो ये देश के लोगों के लिए क्या काम करेंगे। तो इस तरीके की चीज़ें होती थी दोस्तों उस समय पे। आगे हम लोग बात करेंगे freedom is our birth right. यहाँ पे मैं इस वीडियो को रोक रहा हूँ, ज़्यादा लंबी वीडियोस में रखना नहीं चाहता हूँ। मैं कोशिश करता हूँ कि 20 मिनट का एवरेज रखूँ, तो वीडियो ज़्यादा बड़ी भी नहीं होती है। आपका अटेंशन का जो टाइम स्पैन है वो आराम से 20 मिनट आप मेंटेन कर सकते हो, और मैं काम भर की चीज़ें आपको बता भी देता हूँ तो वीडियो ज़्यादा छोटी भी नहीं होती है। और कोशिश करता हूँ कि वीडियो को इंटरेस्टिंग रख सकूँ और थोड़ा अपने गले को भी आराम दे सकूँ। So thank you for watching this video friends, have a great day. अपना ध्यान रखिए और बच के रहें कोरोना से। Good bye.